और मेरे भाई क्याल चाल कैसे हो भाई हो बहन हो काम कर रहे हो कि अपनी जिन्दगी में कैसे लाइफ चल लगी है काम करते हो अगर कोई भी प्रोडम हो दोस्त आपको आप इंस्टाग्राम पर आड में शूतर पर भेज सकते हो मुझे मैं वेडियो बनाओंगो इस पर आज हम कुछ चीजें मुझे थोड़ी सी प्रॉप्लमेटिक रखें लेकिन बहुत ही परस्नल है इन नेचर और कुछ चीजें मुझे बढ़िया लगी बट मुझे एक चीज है ना यू लॉंग फॉर मोर तो मैं और चाहिए क्योंकि बात यह है शिवाजी महराजी जब आप हिस्ट मुझे तब यात है मुझे हिस्ट्री चेप्टर में आप पढ़ रहे हो कि मुगल आ रहे है चलो ठीक है इन्वेडर है मुगल की स्टोरी आपको एज इन इन्वेडर लग रहा कि उसने यह किया यसे पहली वह तुमारे शाय जो आया था पहला जो था बाबर था वो हार गया वह जा कि उसने अपनी सारी दारू के सब को जो भी कंटेर रहे है सब को तो ताड़ के समय वह कर दे तो तगड़ी स्पीच दी उसने और फिर वह जीत गया और फिर हम मैं उसको जब आपने पलेट तो आपको दिखता है अब यह आया चारेक्टर ने आपके दिमाग में और वह इतने स्ट्रॉंग है आप उनके बारें पढ़ रहे हो फिर वह हारे फिर दूसरा करेक्टर आया फिर वह भी हार गया फिर यह वह रहो इसमें एक जीत गया फिर दूसरी वह हार गया और यह लोग देर बढ़ते चले गए फिर चैप्टर जब आते आते शेवाजी हीरो जो की लड़ता रहा और जीतता रहा तो मुझे यादे बच्पन से मिला मैं को यादे मैं रोज यह शाम को पड़ पड़ा के अपने घर में मम्मी से बात करते तो मैं कमें यह यह नया मेरा फेवरिट सूपाहरे हो आ गया तो मैं लिए वह चीज से एक बच्चे के देख रहे हैं तो आपको एक फाइली हीरो मिला जो की हां जो से आपको के हां भाई हम हारने वाले नहीं हैं मेरे दिमाब में तो मतलब बहुत ही फैसिनेटिंग था वो जो भी मैं पड़ ला था कि बहुत ही तगड़े स्ट्राइजिस थे वो बहुत ही तगड़े कमांडर और बेसिकली धान बोदी थी उन्होंने किताब में क्लिर लिखा हो था यह इंसान था जिसने जब तक यह रहा तब तक इनके लगाया रखे इसने तो मेरा थोट यह है मैं मूवी से हमेशे ही होता है कि मुझे और देखना है और मैं चाहूंगा यह पूरी जो हिस्ट्री है बाजी महराज की एक पूरी सीरीज में हो यह नो नेट्फलिक्स की एमेजॉन की किसी की भी मुझे उसे फर नहीं पड़ता इसको एक बहुत ही मच्यॉरिटी के साथ मच्यॉरिटी वाले परस्पेक्टिव साथ जिसमें आप एक्शन में स्ट्राटिजी दिखा रहे हैं उन इसके पाद आपके अगल-बगल के लोग जो आपको दोका दे रहे हैं सब चीजों से डील कर रहा है कि इनसान तो आपको यह स्ट्री स्टोरिश के साथ बढ़िया क्या होता है ना इसमें characters बहुत हैं और आपको characters बनाने नहीं है बड़ आपको history पढ़नी है इसके लिए बहुत जादा बहुत जादा history बढ़नी है बहुत ही detail में और आपको पूरी इतनी मोटी I think एक notebook लेकर बैठनी है और आपको notes बनाने है क्योंकि अगर आप episodes में उसको करने वाले हो तो आपको हिसाब सब्सक्राइब दिमाग में देखना भी है कि इन सारे characters को कि एक character नहीं होना चाहिए ताना जी movie मैंने चीव देखा में characters कम है और मैं समझ सकता हूँ एक movie के constraint में आपको 2 गंटे के उसमें आपको पूरी story दिखानी है तो आप simple एक पूरी जो timeline है उस इंसान की life की उसमें से आप एक episode दिखा पा रहे हो उसलिए वो ताना जी movie पर है ताना जी जो commander उनके commander नी ज ताइम के historical context के बार में आपको समझ होगी instead of ये देखने की कि अच्छा बुरा anime में सबसे गजब बाद क्या होती है ना अच्छा बुरा established हो जाता है लेकिन आप बुरे के भी perspective देखते हो वो चीज़ में बहुत fascinating लगती है क्योंकि आप हम ये चीज़ भूल जाते हैं कभी कभी बुरा से बुरा ने होता वो भी इंसान है उसके भी कोई ने कोई motivation है ओ मोटिवेशन जानना बहुत important होता है फिर आपको और story में आप घुस पाते हो ताना जी मुवे में अपने problem बाता हूँ मुझे कहां क्या लगी मुझे थोड़ी सी problem लगी देखो story problem नहीं थी क्योंकि story बहुत ही simple थी episode based है problem मेरेको action choreography में लगी to be honest मैं चाहता हूँ क्योंकि मैं आपको छोड़ी था example देता हूँ विचर सीरीज आ रही है Netflix में इस वक्त विचर सीरीज completely एक fantasy है पूरी पूरी तरह से fantasy है magicians है उसमें demons है विचर खोद एक demon है half human half demon या कुछ भी समझ गये ना तो उसमें कुछ भी किसी तरह कर realism नहीं है लेकिन जब मैंने उस movie का पहला fight scene देखा तो मैं Henry Cavill जो movie में जो superman था अब वो विचर प्ले कर रहा है उस movie में वो जो तलवार भी उठा रखी न उसका weight महसूस कर पा रहा हूं और यह मिले बहुत मजाद में को वो चीज दरी अच्छी रखती है न देखने में कि मुझे आ जो obviously यह सब हमें पता है acting हो रही है हमें पता है वह यह action choreography है लेकर हम आपको बहुता ट्रीट ने करें हैं आपको जो simulation देंगे या जो semblance होगा उसका वह आपको जितनी real fight हो सकती है बहुत ही skilled इनसान की उतनी accuracy आपको उसमें provide करके देंगे that treats that treatment जो कि एक mature audience का आप देते हो वो बहुत ही मैं appreciate करता हूँ at least उस scene को मैं serious लिकांगा विचर के जो action scenes है humans के बीच में मुझे बहुत बढ़े अलगे that is the only one thing जो कि इस शो को देखके मैंने I really gravitated toward मुझे story to be honest मुझे इतनी अची नहीं लगी और मुझे मैं शायद second season देखूं भी न but action उसका क्योंकि I think मेरा भाई मैंने बात अपनी भाई को बढ़ा है मेरा भाई वदारा उसके शायद interview पर देखोगा Henry Cavill का उसमें बता वी रहा कि तलवार इतनी भारी थी क्योंकि वो momentum जब एक तलवार आप गुमा रहे हो मुझे feel हो रहा कि उसको वापस लाने में क्योंक अपनी चीज feel हो रही है मुझे कि तलवार तरी भारी हो कितना मुश्किल है उसको चलाना और action scene के real consequences क्या होते हैं कि सामने वाला भी गधा नहीं है तो ताना जी मुवी से मैंने पहली चीज मेरी जो credibility चले जाती है वो यह है जब भाई ताना जी super warrior है I accept it I accept it ठीक है तब मॉ करने कि यह super warrior है वो चार लोगों को ऐसे करके काट देते हैं उसमें मत दिखाओ मुझे मुझे दिखाओ चार लोगों कैसे defeat करते हैं राइड MMA में MMA का बहुत बड़ा फैन हो दूसरी चीज आपको आता हूँ अगर तुम फाइट देख लो क्योंकि एक struggle start होता है फिर simple dominance दिखता है कि इंसान का level skill level यहां है दूसरे वाले का यहां है बट अगर आपने यह element जो है उस struggle को real बनाने का अगर वही हटा दिया कि सानवाले का skill यह level है लेकर अगर सानवाला simple दोड़ता वागे तलवार खा गया तो वो चीज मुझे कभी दिख नहीं बाई आप मुझे sell करो कि आना जी warrior level पे उनका skill यह है कि उनसे चार लोग भी अक इसके लिए से बचाने जा रहा था उसको पता है दो nights होते हैं वह सबसे गजब nights थे और स्टोरी टाम से वह चल ले होते कि भीया कि स्टार्क ने उनको खतम कर लिया था Robert Stark, Eddard Stark, Ned Stark, Eddard Stark, okay, he killed them, यह बहुँ बड़ा legend है उनके बारे में, और स्टोरी में जब वो back पर जाते हैं तो आपको दिख रहा है कि वो fight कर रहा है और Edd Stark है, Edd Stark की साथ उसके सेना में लोग जो हैं वो भी हैं बट वो अकेला इंसान आपको true sword fighting से दिखा रहा है कि वो कि इससे मुझे थोड़ा हो जाता कि यार थोड़ी से action choreography दिखाओ कि सामने वाला भी एक soldier है, वो भी warrior है, वो भी trained unit है, कोई भी दोड़ताबा simple तलवा खाने नहीं आता, दूसरी चीज हुमारी होगी 300 movie का अभी भी action scene मुझे समझ जाता, Bollywood क्यूं adopt करता है, slow motion वही कि आप द अभी तुम Hollywood की तुम King देख लो, movie जो मैंने काई, The King, simple The King movie में एक scene है, वो मारा medieval warfare का तुमारा ट्रबूशे से वो मार रहे है, एक castle पे, क्योंकि ब्रीच करने गले, अभी किसी castle को बहले ट्रबूशे छोड़ आते थे, अब उस scene देख के मज़ा आता है, उसमें कुछ नही हो रहा, लेकिन आप tribute देख रहे हो, क्योंकि हमारे real warfare में आजकल वो use नहीं होता, तो medieval warfare में बहुत aspects हैं, जो कि बहुत ही बड़ी हैं देखने में, जो मज़ा आ जाता है, जो कि हम क्योंकि वो नहीं करते हैं, आप उनको भड़िया तरह से दिखा पाओ, realistically दिखा पाओ, मैं मैं क्या रहा हूँ कि, अजे देवगन अगर actual में, as an actor हम बात करें, ताना जी को भी भूल जो ताना जी तो रहे नहीं दुनिया में, अगर हम अजे देवगन की बात करें, उसने अगर उस level based towards fighting सीखी होती, कि उसने skill वो capture किया, कि वो एक अच्छी choreography में part कर पार हो, हमें sell कर creative है, first scene में ही मेरा थोड़ा सा, I think, disbelief आ गया था, यब वो, you know, एक घाटी से होते विए जा रहे है, उनका एक konvoy जा रहा है, और उसमें चीजें हैं उनके पास, और छोटा सा, you know, army, वो cavalry जा रही है, यार, अब किसी ने भी हलकी सी भी तुमारे medieval history of warfare पढ़ा हुआ है, आप आप किसी भी घाटी या forest की बीच में से होते आ रहे हैं, क्योंकि धौग, plain field नहीं है, घोड़ो को चार्ज करने के लिए, तो आप कहोगे sitting ducks हैं, उस moment में, तो आपको actual में, अगर cavalry जा रही है, जो भी अगर warfare पढ़ना चाहिए, आप प्लीज थोड़े सी में हो जाते हैं, YouTube चैनल भी आपको मिल जाएंगे कि कैवले को कैसे defeat किया जाए, ऐसे times में, आप simple अगर आपके बात 10 archer हैं, तो आप massacre कर दोगे, आपको actual में नीचे जाने की जरूरत ही नहीं है, अब यही बात में रहाती है, कि अगर आप simple से बात करो, ताना जीगी, जो कि इतने जादा skilled, एक lieutenant है, अगर आप Shivaji महराज की बात करो, जो वार हाडन लोग होते हैं, वो उस time की वार की बात करो, जहां पर आपको strategist होना पड़ता था, आपको एक element देखना पड़ा, आपको geography consider करने ही पड़ी, आप किस land पे हो, आपको temperature study करने पड़ा, आपको climate study करना पड़ा, आपको सकम होगा, यह plane है, इसमें हम plane भी लड़ रहे हैं, यह तुमारा slopes है, क्या है, तो हम मैं यहां पर यह जूम करकर बैटा हूँ कि भाई, यह इनसान को सब चीजे कर रहा है, वो इनसान कभी रसी से नीचे, उस style से आते पर चार्ज करे गाई और उस scene से पहले क्या है, उन्हो मैंने बड़ा exciting ठागी, मैंने का वाउ, एक historical point of view जो क्या घजब मोमेंट है, कि गाटी से होते वारी है, और कैवल्री उसको प्रोडेक्टर नेकले है, और कैवल्री अपने वीकेज जगा पर है, वो टोटली बुचर कर सकते हैं, आपर कैवल्री को सिंपल आर्चरी से, और वो आर्चरी, आर्चरी हैं वहाँ पर फेकते हैं, मत्का जिसमें से शायद मदुमक्हिया निकलती हैं बहुत सारी और सम्तिंग, चलो ठीक है, theatricality, I understand, it's some movie, मदुमक्हियां काट रहे हैं सबको, लेकिन फिर वो खुद क्यों आके वहाँ चले आते हैं, जब उनको पता है तो हम इनको नहीं काटेंगे, वो तो मक्ही है, तो में को थोड़ा साथ confused किया, तो ये कुछ चीजे हैं यार, बाकी मैं seriously चाहूंगा, seriously चाहूंगा, शिवाजी पे consider करना चाहिए, historical point of view से पूरी series बनानी चाहिए इनको, और उसको mature, एक maturity साथ एक बहुती mature लोग को मेरे ख पर अगर आप story को maturity से treat करो, characters को depth से treat करो, और अगर उस time की politics, उस time का struggle, उस time में कितनी strategy बढ़नी पड़ी तो उनका पूरा vision एक इंसान को, कहां से वो अपने empire को कतना बढ़ा करके ले गया, फिर वो बारवर एक चीज़ हार रहा रहा, फिर उसको वापस जीतना पड़ रहा बार कि आपका views क्या था भाई, आप please share करें नीचे, आपको कैसी लगी movie, आपको लगता है कुछ चीज़ें मैंने जो बोले हो शकता है, वो ना जायज हो, तो आप वो भी बता सकते हो मुझे, हम यहाँ पर conversation कर रहे हैं, गुसा और दुखी होने की कोई जरूरत नहीं है, simple conversation दो भाई बाते कर रहे हैं, ठीक है, और उसके बेहन दियो तो दो भाई बहन बाते कर रहे हैं, इसमें, you know, disagreement है, ऐसे कोई बात नहीं है, चलवाई